दोस्तों, हाल ही में बहुत सारे केसेस ऐसे ऑब्ज़र्व किए जा रहे हैं जिनसे छोटे बच्चों को ही हार्ट अटैक्स आ रहे हैं। तो डॉक्टर्स ने इन बच्चों को ऑब्ज़र्व करने के बाद कुछ खास रीज़न्स बताए हैं जिनकी वजह से इन बच्चों को हार्ट अटैक आ जाता है। तो वो रीज़न्स आपके साथ मैं यहाँ पे शेयर करने जा रही हूँ। तो सबसे पहला इसका रीज़न है बच्चों को सुबह को जल्दी उठा देना। दूसरा है बिना कुछ खाए पिए बच्चों को स्कूल भेजना। थर्ड है बच्चों का स्कूल बैग हद से ज़्यादा भारी होना। नेक्स्ट है लंच में लगातार बच्चों को तला हुआ मतलब कि फ्राइड खाना भेजना। नेक्स्ट है होमवर्क पूरा करने का प्रेशर बर्डन बच्चों पे डालना। नेक्स्ट है स्कूल से ऑफ टाइम के बाद जब जैसे ही वो घर पे आते हैं तो उनको ज़बरदस्ती नहलाना और उनको ज़बरदस्ती खाना खिलाना। नेक्स्ट है जब एग्ज़ाम का टाइम होता है तो पढ़ाई का प्रेशर बच्चों के ऊपर डालना। नेक्स्ट है बॉडी को बिना रेस्ट दिए इवनिंग में जब बच्चों का खेलने का टाइम होता है तब उनको दो से ढाई घंटे ट्यूशन भेज देना। ट्यूशन से आते ही डिनर का प्रेशर देना कि लेट नाइट बच्चों को सुलाना। तो ये कुछ खास रीज़न्स हैं जिसकी वजह से हमारे बच्चों के मानसिक स्थिति, उनकी मेंटल डिप्रेशन हो जाती है और बच्चे हार्ट अटैक के शिकारी हो जाते हैं। तो हम सब पेरेंट्स को इन चीज़ों की तरफ ध्यान देना चाहिए, क्योंकि कोई भी पेरेंट्स ऐसा नहीं है जो अपने बच्चों को बर्डन देना चाहता है, लेकिन जाने अनजाने में ये चीज़ें हमारे द्वारा ऐसी हो जाती हैं जो बच्चों की मानसिक स्थिति ख़राब कर देती हैं और बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की वजह से उनकी हार्ट अटैक जैसी कंडीशंस आ जाती है। तो दोस्तों, बच्चों से पढ़ाई है, पढ़ाई से बच्चे नहीं। हम हैं तो हमारे बच्चे हैं और हमारे बच्चे हैं तो हम हैं। Thank you very much.